बड़ा स्ट्रोक फरदीन के बल्ले से आता हुआ और सीधा सीमा रेखा के बाहर जाता हुआ। एक नया टैलेंट यूथ बल्लेबाज फरदीन काजी और उनके बल्ले से आता हुआ ये बड़ा हिट। काफी अच्छे रहे थे पहले 5 गेंदे, मगर उसके बाद अगर देखा जाए तो फरदीन ने आखिरी गेंद पर जो छक्का जड़ दिया है, थोड़ा सा दबाव कम कर दिया। और पहली ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर होता हुआ 8। अभी भी 3 ओवर शेष है और 3 ओवर में 45 रनों की जरूरत। इस मैच 52 रन किए थे, 53 रनों का पीछा करना है और इस बार पॉइंट की दिशा में इस गेंद को खेला फरदीन काजी ने, रन मिलेंगे 4। इस चौके के साथ स्कोर आगे जाता हुआ 14 रनों पर। अभी भी 39 रनों की जरूरत है इस मैच को जीतने के लिए। cricket का खेल है, कुछ भी हो सकता है। इस तरह से बल्लेबाजी करने होगी, बड़े बड़े हिट लगाने होंगे। हम सभी का चहेता खेल है cricket क्या है और यही दीवानगी जोगेश्वरी में। इस बार भी कुछ अलग तरीके से इस गेंद को खेला और फरदीन काजी के बल्ले से आता हुआ और एक छक्का, 6 रनों से स्कोर आगे जाता हुआ। काफी एक यंग टैलेंट है मुंबई का, नाम है फरदीन काजी। एक चौके के बाद एक छक्का भी आता हुआ और स्कोर जाता हुआ 20 रनों पर। लक्ष्य भले ही बड़ा हो मगर कोशिश जरूर जारी है फरदीन के द्वारा और कल भी मिलेगा। इस बार भी बड़ा स्ट्रोक, फरदीन ने कवर्स की दिशा में इस गेंद को खिला, उछाल थी और इस गेंद को 4 रनों के लिए भेज दिया। वाह फरदीन वाह, काफी बढ़िया बल्लेबाजी का नजारा पेश किया और शुरुआत थोड़ी सी धीमी हुई थी मगर फरदीन ने फिर एक बार अपनी टीम को मैच में लाया। 2 ओवर की समाप्ति हो चुकी है, 2 ओवर में स्कोर हुआ 24 रन। अभी भी 2 ओवर शेष है, 29 रनों की जरूरत इस मैच को जीतने के लिए। 12 गेंदे शेष, 29 रन बनाने हैं इस मैच को जीतने के।